हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam HELPER में। तो आज से हम जो है आपका SSC mts और जो Gd का पेपर होने वाला है, जैसे कि mts का जो पेपर है वो आपका एग्ज़ाम जो है अक्टूबर 2021 को होने वाला है और Gd का भी आपको दो से तीन महीने में देखने को पेपर मिल जाएगा। तो हम टारगेट लगा रहे हैं टॉप 25 डेली के हम क्वेश्चन इसमें करेंगे, जो कि आपकी जो सीरीज चलेगी आपके एग्ज़ाम हो जाने तक, ठीक है। अक्टूबर में इसका है, तब तक हम हज़ार के समथिंग जो है क्वेश्चन इसमें कर चुके होंगे और Gd आएगी तब तक तो तीन या चार हज़ार क्वेश्चन हो जाएंगे। और ये जो सब सारे प्रश्न हैं वो प्रीवियस ईयर जीके के प्रश्न हैं, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ सबूत क्या है। तो ये देखिए, ये देखिए mts की फ़ाइल है, ये ये Gd की फ़ाइल है, आपको दिख रहा होगा ऊपर देखिए, ठीक है। तो इस यहाँ से हमने जो क्वेश्चन निकाले गए हैं पूरे प्रीवियस ईयर के, और जो कि बार बार जो है Ssc रिपीट करता है, जैसा कि आपको मालूम होगा, ठीक है। तो ये इसका जो है पहला पार्ट होने वाला है। हम पता नहीं कितने पार्ट आएंगे, बट एग्जाम तक आपका जो सीरीज़ चलने वाली है, डेली के टॉप 25 प्रश्न होंगे, ठीक है। और बिल्कुल भी इसमें टाइम को वेस्ट नहीं किया जाएगा। 10 से 12 मिनट के अंदर आपकी जो है डेली के जो बस 10 से 12 मिनट आपको डेली देना है और आपके 25 प्रश्न आपके हाथों में होंगे, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे डेली देखने आए, डेली अपने दोस्त का शेयर करें और चैनल उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चाहे कोई सा भी एग्ज़ाम हो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए SSC, GD, MTS, CHSL, CGL, banking, कोई भी एग्जाम से जुड़ी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सबसे पहले हम हमारे क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन पर हम चलते हैं, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा पूछा गया था, देखिए जून 2019, जब 2019 में लास्ट ईयर mts का पेपर हुआ था तो उस समय करंट से रिलेटेड एक प्रश्न पूछा गया था, जिसमें बताया गया था कि बताइए उस समय के जो भारत के रक्षा मंत्री, देखिए जून 2019 तक की स्थिति के अनुसार भारत के रक्षा मंत्री कौन है, तो कौन थे? राजनाथ सिंह। वर्तमान में भी कौन है? यही है, ठीक है। तो याद रख लीजिए, करंट से भी आप अपॉइंटमेंट वाले प्रश्न ज़्यादातर याद कर गए हैं, ठीक है। दूसरा देखिए यहाँ से स्पोर्ट्स से पूछा गया था कि भाविशा सिंह किस खेल से संबंधित हैं, तो कराटे से हो जाएंगी, ठीक है। तो ये इनका नाम बहुत फेमस था उस समय, इस समय जो भी खिलाड़ी फेमस हैं हम उनको याद कर लीजिए बिल्कुल, ठीक है। तो उसी बेसिस पे आप इनसे मिलते जुलते क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे हम इस वीडियो में कराएंगे भी, ठीक है। देखिए तीसरा नंबर पूछा गया था किस देश को कंट्री ऑफ विंड के नाम से जाना जाता है, यानी कि पवनों का देश किसे कहते हैं, पवनों का देश किसे कहते हैं, ठीक है। बिल्कुल इंग्लिश में ही वहाँ पर पूछा गया था, तो सबको मालूम है डेनमार्क को जो है पवनों का देश कहते हैं, ठीक है। और झीलों का देश किसे कहते हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि झीलों का देश किसे कहते हैं, तो फिनलैंड को जो है झीलों का देश कहते हैं। किसको? फिनलैंड को झीलों का देश कहते हैं, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, ठीक है। जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है वो साइंस से था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक असंतृप्त कार्बन यौगिक है, ठीक है। तो चार आपको इस तरीके से ऑप्शन दिए थे, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ब्यूटेन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिर से साइंस से पूछा गया, पौधे को जो है मिट्टी द्वारा कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व प्राप्त होता है, यानी कि पौधे जब बो देते हैं तो मिट्टी से वह कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व प्राप्त करता है, तो जिंक हो जाएगा। ये पेपर ये यानी कितनी बार रिपीट हुआ है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आपका क्वेश्चन बन जाता है, बहुत बार ये ये रिपीट।
तो नेक्स्ट जो प्रश्न है हमारा वो है रामसर अभिसमय एक अंतर सरकारी संधि है जिसमें डैश के लिए फ्रेमवर्क प्रदान किया गया है। तो क्या है? आर्द्र भूमि से संरक्षित, आर्द्र भूमि से ये रिलेटेड है, जो नम भूमि होती है, जो दलदलीय भूमि होती है, उससे रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। जो ये देखिए जो ये संधि है वो कब हुई थी? तो 1971 में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? ईरान के रामसर शहर में हुई थी। ये भी पूछा जाता है कि रामसर शहर कहाँ है, तो ईरान में। बहुत बार मतलब अनगिनत बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है, हर बार रिपीट होता है, ठीक है। 1971 में हुई थी, ये भी बहुत होता है, ठीक है। दूसरा, इसमें भारत में अभी वर्तमान में कितनी रामसर साइट्स हैं? तो टोटल 42 हैं। लास्ट जो है वो है सोकर झील है, सोकर झील, ठीक है, याद कर लेना, सोकर झील है जो कि कहाँ है? लद्दाख में हो जाएगी आपको, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हो जाता है, इसको आप बिल्कुल नोट कर लीजिएगा ढंग से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सातवां हमारा क्वेश्चन है, गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किसने हमला किया था? तो सबको मामूल मालूम है, महमूद गजनवी ने किया था। अगर आपसे पूछे कब किया था, तो 1025 ईस्वी में किया था। और महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया था? तो कुल 17 बार किया था, 1001 से लेकर एक एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी तक, ठीक है। जिसमें जो अंतिम था वो जाटों के प्रति इसका था, ठीक है। जाटों के प्रति अंतिम भी पूछा जाता है, अंतिम आक्रमण किसके था? तो जाटों के प्रति इसका था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, नवपाषाण स्थल दौजली हैंडिंग, दौजली हैंडिंग करके कहाँ स्थित है? तो आसाम में हो जाएगा। ये क्वेश्चन नया है, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद है कि ये वाला क्वेश्चन देखिए, मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप इसमें 99% जो स्टूडेंट्स हैं इसमें गलती करके आने वाला है, क्योंकि इसमें लिखा है सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी, यानी कि जो कांस्टेंट जी होता है उसका मान सबसे पहले निर्धारित करने वाला व्यक्ति कौन है? तो आप 99% बच्चे इसका न्यूटन लगा के आएंगे आंसर, बट इसका जो आंसर Ssc ने दिया है वो है हेनरी कैवेंडिश, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसे बिल्कुल इसे रट लीजिए, लिख लीजिए, छाप लीजिए, ठीक है। और एक बार बात बता दूँ, हेनरी कैवेंडिश जो है ये हाइड्रोजन के खोज करता है, ठीक है, हाइड्रोजन की जो गैस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां कि भारतीय संविधान के किस भाग में भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताया गया है? तो भाग 8 जो है, यहाँ पर भाग 8 में बताया गया है कि भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में, और वर्तमान में जो है 8 ही जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। तो 8 से 8 याद कर लीजिएगा आप, ठीक है। कौन कौन से हैं? दिल्ली हो जाएगा, पुडुचेरी, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, दादरा नागर दमन दमन दीव एंड दादरा नागर हवेली, लक्ष्य और जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। इसके बाद हो जाएगा लद्दाख, ठीक है। तो ये 8 हो जाएंगे आपके, ठीक है, ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। और आप जितने भी जो संविधान के भाग हैं वो सबको याद कर लीजिएगा, कोई सा भी भाग पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी ट्रॉफी, कप या ब्रिज, कौन सी ट्रॉफी या कप जो है ब्रिज खेल से संबंधित है? तो कौन सी हो जाएगी? होलकर ट्रॉफी, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कि भूता गीत जो है, भूता गीत किस भारतीय राज्य से संबंधित है? तो केरल से हो जाएगा, ठीक है। इसको आप याद कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं तेरहवें नंबर का क्वेश्चन जो है हरित क्रांति का संबंध किससे है? तो सबको मालूम है गेहूं का उत्पादन कब शुरू हुई थी, 1960 से पैंसठ के बीच में ये क्रांति होती है। और इसके जो संस्थापक थे यानी कि हरित क्रांति की जो शुरुआत की थी वो की थी एम एस स्वामीनाथन ने। किसने? एम एस स्वामीनाथन ने, ठीक है। तो ये आप याद रख लीजिएगा। इसके बाद एक प्रश्न और बनता है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? श्वेत क्रांति का, तो श्वेत क्रांति का किससे है? दूध उत्पादन से हो जाएगा। और ये किसने स्टार्ट की थी? वर्गीज कुरियन ने, ठीक है। वर्गीज कुरियन कहाँ के थे? तो ये केरल के हो जाएंगे, ठीक है, केरल के हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि भारतीय संविधान की जो प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्ट कमेटी जो थी उसमें कितने सदस्य थे? तो सात सदस्य उसमें थे, छः प्लस एक, एक जो है अध्यक्ष था और छः अन्य सदस्य हो जाएंगे। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद किस मिट्टी को खादर मिट्टी कहते हैं? तो नई जलोढ़ मिट्टी जो होती है उसको खादर मिट्टी कहते हैं, और जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है उसको बांगर कहते हैं। क्या कहते हैं? बांगर, जो पुरानी होती है उसे, ठीक है, नई को खादर, ठीक है। उनके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भागीरथी नदी किस नदी का, भागीरथी किस नदी का प्रमुख स्रोत है? तो गंगा नदी का, ठीक है। और भारत, मैं एक बात बता दूँ कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि भागीरथी जो नदी है इस पर ही भारत का सबसे ऊंचा बांध, कौन सा सबसे ऊंचा लिखना, ऊंचा, बड़ा नहीं, सबसे ऊंचा बांध, ठीक है, लम ऐसे ऐसे करके ऊंचा, तो कौन सा? टिहरी बांध है जो कि कहाँ पर है? उत्तराखंड में स्थित हो जाएगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आनंद मठ पुस्तक के रचयिता कौन है? तो सबको मालूम है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। और इससे एक चीज़ और ली गई है जो वंदे मातरम है आपका, वो इसी पुस्तक से लिया गया है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिंजर मेला निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है लगता है? कौन सा? मिंजर मेला करके देखिए, मिंजर मेला बिल्कुल आप ये जो मेले वाले हैं या डांस वाले हैं बिल्कुल आप मतलब रट लीजिए इनको, क्योंकि देखिए इसी एक एक ही शिफ्ट में तीन क्वेश्चन लगातार पूछे गए हैं, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में जो है मिंजर मेला होता है, ठीक है। आपको इससे पहले बताया भूता गीत कहाँ होता है, तो केरल में मिंजर मेला पूछा। अब देखिए एक और क्वेश्चन पूछा था कि निम्नलिखित में से हरियाणा की पारंपरिक नाट्यशाला का एक रूप कौन सा है? तो कौन सा है? स्वांग करके हो जाएगा। इसमें क्या होता है, जो पुरुष होते हैं पुरुष, वो महिलाओं का वस्त्र धारण कर कर, ठीक है, महिलाओं का वेशभूषा बनाकर वहाँ पर डांस करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस है हरियाणा का, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है? तो बंधन बैंक इसका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से चार ऑप्शन दिए थे, तो ये तो आपको मालूम है राष्ट्रीयकृत बैंक है, ठीक है। बंधन बैंक एक बचता है जो कि राष्ट्रीयकृत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि ये देखिए, ये अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था कि पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने किस वर्ष प्रथम लोकसभा चुनाव जीता था, ठीक है। तो कब जीता था? ठीक है, ये जीता था दो हज़ार चार में। कब जीता? दो हज़ार चार में। ये इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जून दो हज़ार उन्नीस, देखिए एक और करंट से पूछा गया कि जून दो हज़ार उन्नीस उन्नीस तक की स्थिति के अनुसार नोकिया के सीईओ कौन है? तो देखिए ये भी आपका नियुक्ति से रिलेटेड है, ठीक है, नियुक्ति से, तो नियुक्तियों वाले आप बिल्कुल फोकस करके जाइएगा। देखिए दो क्वेश्चन तो एक ही शिफ्ट में पूछे गए, ठीक है। तो उस समय कौन थे? राजीव सूरी। पर वर्तमान में कौन है? पेक्का लुंडमार्क करके हो जाएंगे, ये नोकिया के सीईओ हैं, ठीक है। नोकिया कहाँ की कंपनी है? तो फिनलैंड की कंपनी हो जाएगी, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम ओ यू यानी कि एम ओ यू यानी कि का पूर्ण एम ओ यू यानी कि मेमोर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इसे हम बोलते हैं, इसका पूर्ण रूप पूछा गया था आपसे, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बार इससे पूछा गया है, ठीक है। एम ओ यू का पूर्ण रूप तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है, तो हमारे लास्ट दो क्वेश्चन रह गए हैं, हम जल्दी से कर लेते हैं। तो अगर अभी तक आपने अगर आपको वीडियो बिल्कुल अच्छा लग रहा है और आप बता सकते हैं क्या हम इसमें सुधार कर सकते हैं, तो बिल्कुल आप कमेंट कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली आपको जो है ऐसे तरह के प्रश्न देखने को मिलेंगे जिसमें हमने Ssc, mts और Gd को टारगेट किया हुआ है। बिल्कुल यहाँ से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा गढ़ कटंगा करके निम्न में से किस जनजाति का साम्राज्य था, तो गोंड का था, ठीक है। गढ़ कटंगा गोंड का साम्राज्य था, बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम करके एक स्टार्ट किया था, तो ये कब हुआ था, 1986 में। और अगर हम देखें कि राष्ट्रीय स्वच्छता कार्यक्रम, तो ये हुआ था 2014 में, जो कि 2019 में समाप्त इसे कर दिया गया है, ठीक है, ठीक है, तो याद रख लिया। तो ये हमारे टोटल 25 प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आ, हम कल इसका सेकंड पार्ट आएगा, डेली इसके पार्ट आएंगे, तो आप बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।